Hey guys, this is Vishnu Sharma and I welcome you all on behalf of Sharma's Fabric, that is our exclusive showroom of Raymond. So today, आज हम लोग बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट का वीडियो लाए हैं। कॉन्सेप्ट ये रहेगा, जिन लोगों ने अभी तक pant shirt, formal pant shirt, particular formal pant shirt का हम बात करेंगे, जिन लोगों ने अभी तक कभी भी नहीं पहना है तो उन लोगों के लिए वीडियो रहेगा। इस वीडियो में हम आप लोगों को पूरा कवर करेंगे, स्टार्टिंग से फैब्रिक कैसे आपको डिसाइड करना है, कौन से कलर्स आपको लेने हैं, कैसा फिट आपको चाहिए और कैसा फॉर्म आपको बनाना है फॉर्मल पैंट शर्ट के लिए, तो वो सारी चीजें हम लोग कवर करेंगे। कुछ मैं स्टाइल टिप्स और स्टाइल गाइड भी आपको दूंगा, फॉर्मल जिन्होंने पहना नहीं है, जिन लोगों को पता नहीं है फॉर्मल पैंट शर्ट के बारे में, तो उन लोगों के लिए ओवरऑल वीडियो डेडिकेटेड रहेगा। बहुत सारी क्यूरीज आ रही थी कि सर हम लोगों को कलर कॉम्बिनेशन के बारे में भी पता नहीं है, हमें लोगों को राइट फिट क्या होना चाहिए फॉर्मल पैंट शर्ट का वो भी हमें नहीं पता है, तो आप वीडियोस बनाए उसके लिए, तो पूरा ओवरऑल कंप्लीट पैकेज रहेगा ये वीडियो में। वीडियो में हमारे साथ रहेंगे राम जी और हमारे साथ मनीष जी भी है। तो अब हम शुरू कर लेते हैं बेसिक जो फॉर्मल पैंट शर्ट का कॉन्सेप्ट है, बेसिक उससे शुरू करते हैं। सबसे बड़ा जो कंफ्यूजन होता है, देखिए कलर चॉइस में रहता है कि कलर हम लोगों को क्या पहनने चाहिए। सबसे ज्यादा जो बेसिक फॉर्मल पैंट शर्ट चलते हैं, फॉर्मल पैंट शर्ट कहाँ चलेंगे? देखिए, अगर कोई जीवन में पहली बार फॉर्मल पैंट शर्ट पहनेगा तो या तो उसका कोई इंटरव्यू होगा, या फिर वो कोई जो नई जॉब है उसमें जॉब में ज्वाइनिंग लेगा तो फॉर्मल शर्ट उसको पहनने पड़ेंगे, ठीक है, राइट। तो उन्हीं चीजों को देखते हुए जो कलर कॉम्बिनेशन रहना चाहिए वो कलर कॉम्बिनेशन मैं आप लोगों को बता देता हूँ। फैब्रिक का मैं बताऊंगा कि फैब्रिक कौन सा बेस्ट रहेगा फॉर्मल पैंट शर्ट के लिए। तो राम जी से मैं कहना चाहता हूँ कि जो फॉर्मल बेसिक जो हमारे चलते हैं वो आप दिखा दीजिए कलर्स प्लीज, सबसे ज्यादा।
ये देखिए
तो गाइस देख सकते हैं जो ये फॉर्मल पैंट में जो सबसे ज्यादा कलर चलता है, फॉरमोस्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट कलर है वो कलर है नेवी ब्लू। तो गाइस ये देख सकते हैं नेवी ब्लू कलर का पैंट है और इसके साथ जो हमारा फॉर्मल में सबसे ज्यादा जो शर्ट का कॉम्बिनेशन चलेगा, नेवी ब्लू कलर का पैंट रहेगा हमारा और शर्ट रहेगा हमारा स्काई ब्लू का। गाइस ये यूनिवर्सल कॉम्बिनेशन है, सबसे ज्यादा जो फॉर्मल वियर में कलर चलता है ये ही कलर चलते हैं। तो सेकंड भी आप दिखा दीजिए, ये देख लिया है आप लोगों ने। तो गाइज मैं आप लोगों को 3 शर्ट का कॉम्बिनेशन दिखाऊंगा और 3 आपको पैंट का कॉम्बिनेशन दिखाऊंगा। इससे आपका जो फॉर्मल बेसिक वार्डरोब है वो बन जाएगा। मतलब ये 3 चीजें कॉम्बोज आप अगर लेते हैं तो इससे आप 9 आउटफिट बना सकते हैं, 9 कॉम्बोज हो जाएंगे, पूरा वीक आप बदल बदल के पहन सकते हैं इन्हीं चीजों को। ये बजट फ्रेंडली हो जाएगा आप लोगों का और आपका जो पूरा सॉल्यूशन है हमारा जो फॉर्मल पैंट शर्ट का वो कंप्लीट हो जाएगा। तो पहले बेसिक ये देख लीजिए, फिर हम इंटरचेंज करके भी आपको दिखाएंगे ये कॉम्बिनेशन। टोटल 9 कॉम्बोज बन जाएंगे, 3 शर्ट और 3 पैंट से। सेकंड वाला आप दिखाइए प्लीज।
तो गाइस अगेन ये देख सकते हैं ब्लैक कलर का पैंट रहेगा, ब्लैक के बिना सब कुछ अधूरा है, तो ब्लैक भी मोस्ट इंपोर्टेंट है। ब्लैक में आप जा सकते हैं, पैंट रहेगा ब्लैक में हमारा, और शर्ट इसमें आप देख सकते हैं यूनिवर्सल कॉम्बिनेशन है ब्लैक एंड व्हाइट। जी हाँ गाइस, इस कॉम्बिनेशन में जब भी आप पहनेंगे तो कुछ भी सोचने का जरूरत नहीं है, यूनिवर्सल कॉम्बिनेशन है, ऑलवेज आप कैसे भी वियर कर सकते हैं, बहुत ज्यादा चलता है फॉर्मल्स में। ब्लैक है एंड व्हाइट शर्ट है, तो ये कॉम्बिनेशन आपने देख लिया है, ये दूसरा कॉम्बिनेशन हो गया है। अब हम आप लोगों को थर्ड कॉम्बिनेशन भी दिखा देते हैं, तो ये सारी चीजें इंटरचेंज करके दिखाएंगे। तीनों शर्ट किसी भी पैंट पे जा सकती है, तीनों पैंट किसी भी शर्ट पे चलेंगे। इनका फोरमोस्ट और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बेनिफिट है वो यही है, इसलिए हम लोगों ने इन कलर्स को चूज किया है। तो थर्ड कॉम्बिनेशन आप देखिए। अगेन गाइस ये जो ग्रे कलर है, थोड़ा सा डार्क ग्रे कलर है, एग्जैक्ट चारकोल ग्रे हम नहीं बोल सकते, चारकोल ग्रे से ज्यादा डार्कर होता है, पर वो क्लोज टू ब्लैक हो जाता है, इस वजह से हम लोगों ने चारकोल ग्रे यूज नहीं किया है, इसमें मीडियम शेड का ग्रे यूज किया है, आप देख सकते हैं। उसके साथ शर्ट जो रहेगा, शर्ट रहेगा पिंक कलर का। तो गाइस ये कॉम्बिनेशन भी बहुत ही एलिगेंट और बहुत ही प्यारा कॉम्बिनेशन है, तो ये आप लोग देख सकते हैं सारी चीजें, और बहुत ही अच्छी है। अब हम थोड़ा सा इंटरचेंज करके दिखाना चाहता हूं मैं, तो इंटरचेंज करके दिखा दीजिए। देखिए देखिए, सबसे पहले अगर व्हाइट शर्ट को हम ले लेते हैं, व्हाइट शर्ट और पैंट्स आप इधर रख लीजिए, फिर हम शर्ट दिखा देते हैं।
वाइट नहीं। ये देखिए ग्रे के साथ व्हाइट चलेगा।
देखिए ग्रे के साथ व्हाइट कलर का यूनिवर्सल कॉम्बिनेशन होता है, ब्लैक से भी ज्यादा प्यारा लगता है, तो आप इसको ऐसे भी पहन सकते हैं। अगेन अब इसी व्हाइट शर्ट को हम लोग क्या करेंगे, इसको हम पहनेंगे नेवी ब्लू पैंट जो रहेगा उसी के साथ हम इसको पहनेंगे।
ये देखिए आप,
तो गाइस ऐसे आपका जो आउटफिट है, डेली जो लुक रहेगा आपका बहुत चेंज हो जाएगा और बजट फ्रेंडली काम हो जाएगा आपका। तो अगेन ये हमने व्हाइट के साथ कॉम्बिनेशन देख लिया, अब व्हाइट को हटाते हैं, अब हम लेते हैं हमारा पिंक कलर का शर्ट लेते हैं। तो पिंक कलर का शर्ट जो रहेगा आप वो भी मैच करके दिखा दीजिए इन तीनों पैंट्स के साथ, चलेगा नहीं चलेगा, कैसा लगेगा।
ये देखो आप,
जब हम पिंक कलर का शर्ट इनके साथ पहनेंगे, आप देखिए प्रॉपर देख लीजिए, बहुत ही अच्छे कॉम्बिनेशन बन जाएंगे और आपका जो प्रॉब्लम है और जो बजट का भी प्रॉब्लम है वो सारा सॉल्व हो जाएगा और पूरे वीक आप इसको चेंज कर करके पहन सकते हैं।
ये देखो, ये तीनों के साथ चलेगी, ऐसा कुछ नहीं।
देखिए पिंक कलर का कॉम्बिनेशन है हमारा नेवी ब्लू के साथ बहुत अच्छा लगेगा, ब्लैक के साथ अगेन यूनिवर्सल ब्लैक होता है, किसी भी शर्ट के साथ चलता है।
और ये ब्लैक
तो ये देख लीजिए, ये भी बहुत एलिगेंट और बहुत ग्रेसफुल लुक आएगा। अगेन अगर हम इसको कंपेयर करेंगे हमारा ग्रे के साथ, डार्क ग्रे के साथ, तो डार्क ग्रे के साथ भी बहुत ही प्यारा कॉम्बिनेशन आ रहा है गाइस, आप ये देख लीजिए। और ये मेरी बातों में विश्वास ना करें, जब आप इसको खुद ट्राई करेंगे जब आपको समझ में आ जाएगा कि ये चीजें बहुत ही अच्छी तरीके से बताई गई है और ये नॉलेज किसी ने आप लोगों को दिया नहीं होगा। अगेन अब मैं पिंक शर्ट को हटा के हमारा जो स्काई ब्लू शर्ट हमने लिया था वो मैं इन तीनों पैंट्स के साथ मैच करके देखना चाहता हूँ कैसा लगेगा इनका।
ये देखिए,
अगेन गाइस देखिए, अच्छे से देख लीजिए, बहुत प्यारे कॉम्बिनेशन है।
देखो ये ब्लैक इसमें
ब्लैक के साथ देखो स्काई ब्लू बहुत प्यारा लगने वाला है। अब अगर हम इसको चेंज करेंगे, हाँ ऐसे दिखा दीजिए, देखो ब्लू और स्काई ब्लू का तो हर कोई जानता है कि ये चलता ही चलता है।
एक से, हाँ जी, और ये भी ब्लैक बहुत प्यारा लगेगा।
तो ये देख लीजिए कॉम्बिनेशन बहुत एलिगेंट है और बहुत ही प्यारा है।
जी, और इसके साथ में ये देखो।
अगेन अब आप देखिए चारकोल ग्रे के साथ भी ये ब्लू कितना, स्काई ब्लू जो शर्ट है हमारा कितना अच्छा लग रहा है। तो ये सारी चीजें बहुत ही अच्छी है। तो गाइस ये चीजें आपने देख ली है कि कैसे हमने 3 पैंट शर्ट और 3 कलर के पैंट हमने यूज किए, 3 कलर का हमने शर्ट यूज किया और इनको इंटरचेंज करके हमने कितने सारे कॉम्बिनेशन बना लिए हैं। तो ये सारी चीजें जब आप ऑफिस में जाएंगे या न्यू जॉब पे जाएंगे तो ये सारी चीजें आप बदल बदल के जाओ, रोजाना नया लुक आएगा, रोजाना फील अच्छा लगेगा। और मैं ये कहना चाहता हूँ फैब्रिक का हमने बात कर लिया है, तो अब कई लोगों को कंफ्यूजन है बहुत बड़ा कि हम लोगों को रेडीमेड रेडी टू वियर जो शर्ट और पैंट रहते हैं, रेडीमेड शर्ट और पैंट रहते हैं या टेलर्ड फिट जो होते हैं, मतलब टेलर कपड़ा लेके हम टेलर के पास जाते हैं तो वो करना चाहिए या रेडीमेड लेना चाहिए। तो ऑलवेज अगर आप फॉर्मल पैंट शर्ट कभी भी आप यूज करते हैं तो always go in tailored fit shirts और पैंट्स, मतलब हमेशा कपड़ा लो और टेलर के पास जाओ और अपने साइज का, अपने खुद का साइज का अच्छा सा फिट करके फॉर्मल पैंट शर्ट पहनो, बहुत ही अच्छा लगता है जब हम ये सारी चीजें वियर करते हैं, स्पेशली टेलर्ड फिट। रेडीमेड एक स्टैंडर्ड साइज होता है, वो आप लोगों के लिए स्पेशली नहीं बना गया है, वो एक स्टैंडर्ड साइज होता है, उसमें चेस्ट का साइज फिक्स रहता है, टमी का साइज फिक्स रहता है, नीचे हमारा जो भी शोल्डर्स वगैरह सब फिक्स रहता है। एंड जो बॉडी स्ट्रक्चर होता है सभी लोगों का वो सबका डिफरेंट होता है गाइस, तो इसलिए ऑलवेज टेलर्ड फिट हमें जाना चाहिए। तो अब हमने फैब्रिक के कलर्स की बात कर ली है, मैं कुछ फैब्रिक के बारे में आप लोगों को बता दूं कि कौन सा हम लोगों को फैब्रिक यूज करना चाहिए। तो देखो जो फॉर्मल पैंट में सबसे ज्यादा जो कपड़ा चलता है, मतलब फैब्रिक कौन सा चलता है, वो चलता है पॉली विस्कोस। पॉली विस्कोस देखो कंफर्टेबल रहता है और ये बजट फ्रेंडली भी रहता है, इसका रेंज थोड़ा सा कम रहता है। अगर कोई जिसका बजट की जिसको प्रॉब्लम नहीं है तो वो टेरी वूल का जो पैंट होता है, टेरी वूल का पैंट में जा सकता है।
और शर्ट का हम फैब्रिक का बात कर लेते हैं तो देखो सबको पता है कॉटन हमेशा अच्छा रहता है, ठीक है। लीलन मैं आप लोगों को बोलूंगा लीलन मत यूज करो, क्योंकि लीलन आप लोगों ने कभी पहना नहीं है तो वो मेंटेनेंस ज्यादा मांगता है, रिंकल भी ज्यादा आ जाते हैं उसमें, तो बहुत प्रॉब्लम होगी अगर फर्स्ट टाइम आप पैंट शर्ट पहनोगे लीलन का तो। इसलिए शर्ट में आप कॉटन में जा सकते हैं। और अगर जैसे आप लोगों को प्रॉब्लम है कि हमें आयरनिंग की दिक्कत होती है, प्रेस करने में दिक्कत होगी, तो आप लोग जो एक पीसी कॉटन आता है, मतलब मिक्स शर्ट रहता है, वो कंफर्टेबल भी रहता है और उसमें आयरनिंग जो रिंकल्स वगैरह पड़ते हैं वो कम पड़ते हैं। तो वो डेली वियर के हिसाब से आप पॉलीविस्कोस पैंट में जा सकते हो और पीसी कॉटन के शर्ट में आप जा सकते हो। तो ये सारी चीजें आप लोगों का कंफ्यूजन दूर हो गया होगा अभी तक कि कलर्स हम लोगों को कौन सा पहनना है, फैब्रिक हम लोगों को कौन सा सेलेक्ट करना है, ये सारी चीजें मैंने आप लोगों को क्लियर कर दी है। थोड़ा सा बेसिक जो फिट होना चाहिए फॉर्मल पैंट शर्ट का, वो मैं अब आप लोगों को बता देता हूँ। तो पहले हम शर्ट का बात कर लेते हैं। शर्ट का देखो ऑलवेज ये वाला जो कॉलर रहता है, मैंने बटन डाउन पहना हुआ है, बटन डाउन फॉर्मल कम चलता है। नॉर्मल जो कॉलर होता है टाई कॉलर होता है, tie collar always tie collar shirt में जाओ, फॉर्मल शर्ट आप पहन रहे हो तो। दूसरा जो रहता है इसका जो कॉलर का विड्थ रहता है नेक का, ये इंपॉर्टेंट है। बटन लगने के बाद एक फिंगर ऐसे लगा के पूरा घूमना चाहिए, ये देख लीजिए, आप पास से भी दिखा दीजिए। तो फिटिंग ये आपका प्रॉपर फिट होना चाहिए। अगर ऐसे देखिए मेरा फिंगर इजीली मूव कर रहा है बटन लगने के बाद, तो ये कंफर्टेबल रहेगा। अगेन दूसरा जो इंपॉर्टेंट पार्ट है शोल्डर्स है शर्ट का। शर्ट के शोल्डर ज्यादा बाहर नहीं होने चाहिए, ज्यादा अंदर नहीं होने चाहिए, तो ये आप इसका ध्यान रखिए। एक ये आर्म होल्स होते हैं, ये वाले जो आर्म होल्स हैं ये इजीली फ्रीली मूव होना चाहिए। जैसे मैं हैंड मूवमेंट कर रहा हूँ तो भी मेरा शर्ट टकी ही है, ज्यादा टाइट होगा तो इजीली मूवमेंट आप नहीं कर पाएंगे। और बॉडी फिट जैसा भी आप स्लिम फिट और स्टैंडर्ड जो रेगुलर फिट पहनते हैं वो आप अपना डिसाइड कर लीजिए कि इसमें आप कंफर्टेबल रहते हैं, तो वो शर्ट का फिट होना चाहिए। अब हम आते हैं पैंट का फिटिंग कैसा होना चाहिए। पैंट का फिटिंग में ज्यादा कंफ्यूजन रहता है। तो देखो पैंट का सबसे पहले तो फिटिंग का क्या होता है कि पैंट हम कहाँ बांधे, मतलब वेस्ट, हमारा एक्चुअल वेस्ट कहाँ होना चाहिए, ये बहुत लोगों को पता नहीं है। जो लोग जीन्स पहनते हैं वो बहुत नीचे, एकदम नीचे कर लेते हैं, तो वो एकदम नीचे नहीं चलता है फॉर्मल पैंट में। गाइस लो वेस्ट पैंट अभी नहीं चल रहा है, अभी जो चल रहा है वो मीडियम साइज वेस्ट और जो थोड़ा हाई वेस्ट जो पैंट होता है वो अभी ट्रेंड में है। अब एक्चुअल वेस्ट क्या होगा मैं बता देता हूँ। आपका जो टमी बटन है उससे आप ये देखिए 3 फिंगर्स आप यूज करेंगे, मैंने एग्जैक्ट 3 फिंगर्स के यहाँ पे बांधा हुआ है। तो ये जो 3 फिंगर का जो टॉप टच कर रहा है ये देख सकते हैं वेस्ट बैंड मेरा, ये एक्चुअल आपका वेस्ट होता है। यहाँ पे प्रॉपरली आइडियली जो बांधा जाता है फॉर्मल पैंट को, 3 फिंगर बेले बटन से 3 फिंगर नीचे, ये आइडियली होता है। ये मेरा लो वेस्ट पैंट भी नहीं है, हाई वेस्ट पैंट भी नहीं है, मीडियम जो आइडियली होता है वो है 3 फिंगर से। अब हाई वेस्ट पैंट जो आजकल चल रहा है वो चलता है, आप बेले बटन पे बांध सकते हो उसको, डायरेक्ट आपके बेले बटन पे बांधेंगे तो वो चल रहा है। तो ये कंफ्यूजन आप लोगों का दूर हो गया है, ज्यादा नीचे लटकानी नहीं है पैंट को। और वेस्ट मैंने आप लोगों को बता दिए, जब आप मेजरमेंट देंगे तो आप टेलर को बता दीजिए कि मेरे को यहाँ पे बांधनी है, उस हिसाब से मेजरमेंट देगा। तो ये वेस्ट का हो गया। अब आइडियली वेस्ट देखो ज्यादा टाइट भी नहीं होनी चाहिए, इसमें भी आप इसको फिंगर मूव करके देख सकते हैं, ये ज्यादा टाइट भी नहीं है और ज्यादा लूज भी नहीं है, तो ये कंफर्टेबल रहेगी। सेकंड इंपॉर्टेंट पार्ट जो रहता है हमारा पैंट का, वो जो यू रहता है, ये यू वाला जो पार्ट है क्राउच पीस को बोलते हैं, और यू, तो ये आपका जो सीट होता है ये कंफर्टेबल होना चाहिए। ये ज्यादा टाइट अगर घुसा हुआ होगा तो भी आपको प्रॉब्लम होगी, ज्यादा नीचे लटका हुआ होगा तो भी आपको प्रॉब्लम होगी। तो ये आप इसका फिटिंग का थोड़ा सा ध्यान रखें। थर्ड पॉइंट पैंट की हम बात करते हैं तो थर्ड पॉइंट आता है लेंथ का। लेंथ का गाइस बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है लोगों को, और मैंने अपना जो सूट का फिट, प्रॉपर फिट का जो सूट का फिटिंग का मैंने बात किया था वीडियो में, उसमें जो सारी चीजें मैंने बताई थी, उसमें पैंट की फिटिंग के बारे में अभी आप लोगों को बताया था। उसमें भी मैंने बोला था जो शू का टॉप है, आप मेरा देख सकते हैं, शू का जो टॉप है उसको टच करना चाहिए, जस्ट टच करना चाहिए ओनली। ये ज्यादा लटकता हुआ भी नहीं होना चाहिए और ज्यादा ऐसे बंडा भी नहीं होना चाहिए। तो वो एंकल लेंथ का पैंट भी अभी नहीं चल रहा है, एंकल लेंथ खत्म हो चुका है। शू का जस्ट टॉप टच करना चाहिए। लेंथ थाई आपके हिसाब से आप देख लीजिए, थाई कंफर्टेबल होनी चाहिए, not too tight not too loose, ज्यादा टाइट नहीं होनी चाहिए, ज्यादा लूज नहीं होनी चाहिए। तो ये बेसिक आइडिया मैंने आप लोगों को बता दिया। पैंट और शर्ट का जो नॉर्मल फिट होना चाहिए वो होना चाहिए। अभी जो पैंट और जो पैंट्स में चल रहे हैं, इटालियन पैंट्स देखो अभी चल रहे हैं, एक गुरखा पैंट्स भी चल रहे हैं, तो वो लोग आप वो चीजें वो सारी स्टाइल आप बाद में ट्राई करें। नॉर्मल पैंट में जाओ, अभी विदाउट प्लेट्स का पैंट पहनो। मैंने जो पैंट पहन रखा है अभी इसमें प्लेटेड पैंट है, पर वो आप लोगों को नॉर्मल विदाउट प्लेट का पैंट पहनना है, फ्रंट क्रीज वाला पैंट पहनना है नॉर्मल स्टार्टिंग के लिए मैं बता रहा हूँ। बाद में आप गोरखा पैंट ट्राई करिए, इटालियन पैंट्स भी आप ट्राई कर सकते हैं। शर्ट्स में भी बहुत सारे चेंजेस होते हैं, पर वो बेसिक मैंने अभी बताया उन लोगों के लिए बताया जिन्होंने कभी भी नहीं पहना है फॉर्मल पैंट शर्ट, तो उन लोगों को ये बहुत ही हेल्प करेगा। अब मैंने बोला था वीडियो की स्टार्टिंग में मैं कुछ स्टाइल टिप्स भी दूंगा, तो स्टाइल टिप्स भी सुन लो। कभी भी फॉर्मल पैंट और फॉर्मल शर्ट के साथ जो हम बेल्ट यूज करते हैं, मैंने बेल्ट नहीं लगा रखा है क्योंकि मेरा पैंट बेल्ट वाला नहीं है, लुक्स वाला नहीं है, इटालियन पैंट है, तो उसमें बेल्ट का और शूज का कलर सेम होना चाहिए। नोट डाउन कर लो। कभी भी अगर ब्लैक कलर के जूते पहन रहे हो तो ब्लैक कलर का बेल्ट लगाओ, ब्राउन कलर के शूज पहनते हो तो ब्राउन कलर का बेल्ट लगाओ। इससे अच्छा एलिगेंस लुक आता है, मतलब सामने वाले को पता चल जाता है कि ये बंदा प्रॉपर है, प्रोफेशनल बंदा है और इसको एटिकेट्स हैं फॉर्मल ड्रेसिंग के। तो ये छोटी सी बात है, कई लोगों को जिनको पता नहीं होगा तो वो नोट डाउन कर लीजिए। Belt and shoes should be same in colour, ठीक है। एक बात ये हो गई। कभी भी जो फॉर्मल पैंट पहनते हैं हम लोग, तो फॉर्मल पैंट में आप शूज, स्पोर्ट्स शूज कभी भी मत पहनो। जी हाँ गाइस, कई लोगों को, बहुत सारे लोगों को हमने नोटिस भी किया है कि फॉर्मल पैंट पहन लेते हैं, फॉर्मल शर्ट पहन लेते हैं, नीचे स्पोर्ट्स शूज पहन लेते हैं और वो भी सफेद कलर के पहन लेते हैं, तो उनके शूज ही शूज चमकते हैं और पूरा जो गेटअप है ड्रेसिंग का वो बिल्कुल खराब हो जाता है। और तो ऐसा ना करें, शूज आप पहनिए, नॉर्मल शूज पहन सकते हैं, बूट्स आप पहन सकते हैं, कई लोग लोफर अगर पहनते हैं तो लोफर भी आप पहन सकते हैं। तो ये सारी चीजें आप ध्यान रखिए। एंड शॉक्स जो चलते हैं, नॉर्मल लेस अप जो शूज होते हैं, लेस वाले शूज के साथ शॉक्स चलते हैं बड़े वाले, जैसे मैंने पहने हुए हैं आप देख लीजिए। इसमें एंकल शूज नहीं चलेंगे और लोफर सॉक्स भी नहीं चलेंगे। सॉक्स आपको बड़े वाले ही पहनने हैं फॉर्मल पैंट के साथ। तो ये सारी चीजें आप ध्यान रखिए और वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको लाइक करें। ये सारे कॉम्बिनेशंस ऑनलाइन भी अवेलेबल हैं। अगर आप लोगों को ये कॉम्बिनेशन मंगवाने हैं तो ये आप लोग व्हाट्सएप नंबर हमारा डिस्क्रिप्शन में रहेगा, तो ये सारी चीजें आप ऑनलाइन ऑर्डर भी मंगवा सकते हैं हम लोगों को मैसेज करके। हम लोग आशा करते हैं कि ये सारी चीजें जो भी मैंने बताया है आप लोगों को, ये नॉलेज अच्छा लगा होगा, तो इसको लाइक करें और जो भी आपके फ्रेंड्स हैं उनके साथ शेयर भी करें। बहुत ही अच्छा और बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो है। तो लास्ट में चैनल को अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही हम लोग वीडियोस लाते रहते हैं टाइम टू टाइम, जिसमें नॉलेजेबल वीडियोस रहते हैं, कुछ में हम कॉम्बोज भी लाते हैं ऑफर में। तो ओवरऑल सारी चीजें आप लोगों को मिलती है हमारे इस चैनल से, तो आप लोग हमें सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि टाइम टू टाइम वीडियो आप लोगों के पास आते रहे। एंड लास्ट में thank you, have a good day, have a great time.